क्वेश्चन में क्या दिया है, बोलता है कि what is the value of one plus sec square A by one plus cos square A. ऊपर है वन प्लस साइन स्क्वायर ए, नीचे है वन प्लस कोसेक स्क्वायर ए। तो देखिए सेक और कॉस में रिलेशन है, तो one plus sec square A को क्यों ना one plus one by cos square A लिख लिया जाए। नीचे आपका क्या है one plus cos square A, इसके साथ इनटू में ये है one plus sine square A और डिनोमिनेटर में लिख लेंगे one plus one by sine square A. अब इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे, ऊपर तो आ रहा है one plus cos square A, नीचे में कॉस स्क्वायर ए के साथ में मल्टीप्लाई होगा one plus cos square A, और ये है आपका one plus sine square A, इसके साथ मल्टीप्लाई हो गया है साइन स्क्वायर ए, डिनोमिनेटर में अभी भी है one plus sine square A, cut cut हो गया। साइन बाई कॉस कितना होता है टेन, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर आ रहा है टेन स्क्वायर ए, जो कि है ऑप्शन नंबर फोर।
तो अगर ये वीडियो ने किसी भी तरह से आपको मदद पहुंचाई हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें, क्योंकि यहाँ पे सारे Best PYQ का solution मिलेगा आपको डिटेल में। और अगर हम यहाँ पे कोई कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं तो उठाएंगे बेसिक से, लेके जाएंगे टॉप तक। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए solution के साथ और एक नए कॉन्सेप्ट के साथ।